नमस्कार दोस्तों, मैं doctor रेखा चौकसी आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, cough part 1 में मैंने आपको खांसी के लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताया था। cough part 2 में मैं आपको कुछ और मेडिसिन के बारे में बताऊंगी। अगर आपके सिम्टम्स इस मेडिसिन से मैच हो रहे हैं तो आप जरूर ये मेडिसिन ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ मिल जाएगी। फर्स्ट मेडिसिन है सीना। सीना स्पेशली चिल्ड्रन के लिए बहुत ही यूजफुल मेडिसिन है। सीना बच्चा जो होता है उसमें इरिटेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। बच्चे को बात बात पे गुस्सा आता है, जिसके कारण वो किसी को भी मारता है, थूकता है, बाल खींचता है। उसको बहुत सारी चीज़ें चाहिए, लेकिन हम जब उसे वो चीज़ देते हैं तो उसे वो फेंक देता है। बच्चे को पेट में वॉर्म्स यानी कि कृमि की भी बहुत ज़्यादा तकलीफ रहती है और पेट में कृमि होने के कारण उसको नाक में इरिटेशन होता है, जिसके कारण पेशेंट हर वक्त नाक में उंगली डालकर खुजलता रहता है। कभी कभी इतना खुजलता है कि उसको नाक में से भी खून निकलने लगता है। पेशेंट को जब खांसी आती है तो खांसी भी इतनी ज़्यादा आती है कि खांसते खांसते उसको आंख में से आंसू निकलने लगता है। खांसते वक्त पेशेंट को चेस्ट पेन भी बहुत ज़्यादा रहता है। तो अगर ये सब सिम्टम्स है कि अगर बहुत ही ज़्यादा इरिटेबल बच्चा है, उसको खांसते खांसते आंखों में से पानी निकलता है और उसको हर वक्त नाक में उंगली डालने की हैबिट है, तो ऐसे में सीना मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। दोस्तों, लास्ट टाइम मैंने आपको ड्रोसेरा मेडिसिन के बारे में बताया था। अगर किसी को ड्रोसेरा लेने के बाद खांसी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है या फिर ड्रोसेरा लेने से खांसी में टेम्पररी रिलीफ होती है, 70-80% खांसी तो ठीक हो जाती है लेकिन कम्प्लीटली ठीक नहीं होती है, तब भी अगर हम सीना 200 का एक डोज देते हैं तो पेशेंट को कम्प्लीटली खांसी ठीक हो जाती है। नेक्स्ट मेडिसिन है पल्सेटिला। पल्सेटिला भी बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन है। पल्सेटिला बच्चा जो होता है उसे भी बात बात पर रोने की हैबिट होती है, लेकिन बच्चे में गुस्सा इतना ज़्यादा नहीं होता है। बच्चा बहुत ही माइल्ड स्वभाव का होता है। बच्चों को पैम्परिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद है। कोई उसे प्यार करे, किस करे, उसे उठाकर घुमाया करे, वो सब बहुत ही अच्छा लगता है। पेशेंट को जब खांसी होती है तो खांसी में भी उसको खुली हवा में घुमाने से अच्छा लगता है। पेशेंट को प्यास बहुत ही कम लगती है। और जब उसको रात को खांसी होती है तो रात में उसको सूखी खांसी आती है और सुबह में खांसी आती है तो ठीक ग्रीनिश कलर का बलगम निकलता है। तो अगर ये सब सिम्टम्स है तो पल्सेटिला मेडिसिन बहुत ही यूजफुल रहेगी। नेक्स्ट मेडिसिन है डल्कामारा।
डलकामारा पेशेंट को सडन चेंज ऑफ वेदर से खांसी शुरू हो जाती है। जैसे कि जब मौसम चेंज होता है, ठंडी में से बारिश या बारिश में से गर्मी, इस तरह से जब मौसम चेंज होता है तब जब दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और रात को बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, तो ऐसे वेदर में पेशेंट को खांसी शुरू हो जाती है। या तो फिर पेशेंट जब भी कभी भी अगर वो बारिश में भीग जाता है तो बारिश में भीगने के बाद भी उसको फ़ौरन खांसी शुरू हो जाती है। और पेशेंट को बहुत ही ज़्यादा प्रोफ्यूज सिक्रीशन होता है, बलगम बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिव बलगम निकलता है। तो अगर किसी भी पेशेंट को चेंज ऑफ वेदर में खांसी होती है या फिर बारिश में भीगने से खांसी होती है और अगर उसको बहुत ही ज़्यादा प्रोफ्यूज सिक्रीशन होता है, प्रोफ्यूज बलगम निकलता है, तो उसके लिए डलकामारा मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है जस्टिशिया आधा तोला। जस्टिशिया पेशेंट को जब भी बहुत ज़्यादा ठंड लग जाती है तो ठंड लगने के कारण उसको सबसे पहले जुकाम बहुत ज़्यादा होता है, नाक में से बहुत ज़्यादा पानी निकलता है, आँख में से पानी निकलता है, बहुत ज़्यादा छींकें आती है, कभी कभी कम्प्लीटली लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ टेस्ट हो जाता है और उसके बाद पेशेंट को खांसी शुरू होती है। और जब खांसी होती है तो खांसी के साथ पेशेंट को सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और खांसते खांसते भी पेशेंट को बहुत ज़्यादा स्नीजिंग यानी कि बहुत ज़्यादा छींकें आती है। तो अगर ये सब सिम्टम्स है कि खांसी के पहले बहुत ज़्यादा जुकाम होता है और खांसते खांसते बहुत ज़्यादा छींकें आती है, तो उसके लिए जस्टिशिया आधा तोड़ा मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है स्टेनम मैट। अगर पेशेंट को एयर पैसेज में किसी भी जगह पर ऐसा लगे कि एक बलगम फंसा हुआ है और वो बलगम निकलता नहीं है, बलगम निकालने के लिए पेशेंट को बहुत ही खींच खींच के खांसी खानी पड़ती है, बहुत ही स्पास्मोडिक वायलेंट खांसी आती है और बहुत ही खांसी खाने के बाद पेशेंट को थोड़ा सा बलगम निकलता है और जैसे ही बलगम निकलता है पेशेंट को खांसी में आराम आ जाता है। थोड़ी देर के बाद वो बलगम वापस वहाँ से आ जाता है, वापस पेशेंट को फील होता है कि वो बलगम वापस आ गया है और वापस पेशेंट को खींच खींच के खांसी खानी पड़ती है। वापस थोड़ा सा बलगम निकलने के बाद पेशेंट को खांसी में आराम मिलता है। अगर ये सिलसिला चलता ही रहता है तो इसके लिए स्टेनम मेट मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है निकोलम कार्ब। अगर पेशेंट को रात को खांसी जब आती है तो पेशेंट को कंपलसरी बैठ जाना पड़ता है, क्योंकि रात में सोते सोते उसको चैन नहीं आता है और पेशेंट को कंपलसरी बैठ जाना पड़ता है और पेशेंट बैठ के खांसी खाता है। जब भी खांसी खाता है तो दोनों हाथों से वो या तो अपना सिर पकड़ लेता है या फिर दोनों हाथों अपनी थाइस पर रखकर, ऐसे थाइस पर रखकर वो खांसता है। अगर किसी भी पेशेंट में ऐसा सिम्टम देखने को मिले कि जब भी पेशेंट खांसे तो वो दोनों हाथ थाइस पर रखकर खांसी खाए, तो उसके लिए निकोलम कार्ब बहुत ही यूजफुल मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है थेरिडियम।
अगर पेशेंट को बहुत ही सीवियर जर्क आता है, jerking of the whole body during cough, इतना सीवियर जर्क होता है कि जर्क के कारण उसके पूरे नी जॉइंट्स अप होते हैं और उसका हेड डाउन होता है, नी जॉइंट और फेस एकदम पास पास में आ जाता है, इतना ज़्यादा जर्क होता है। अगर ऐसा जर्क देखने को मिले तो उसके लिए मेथेरिडियन मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है एब्रोटेनम। अगर किसी भी पेशेंट को बहुत ही ज़्यादा डायरिया हो गया है और डायरिया के लिए वो कोई भी एंटीबायोटिक ले लेता है या फिर लोपामाइड ले लेता है, उसके कारण उसका डायरिया तो ठीक हो जाता है, लेकिन डायरिया ठीक होने के बाद उसको खांसी शुरू हो जाती है, कफ फ्रॉम सप्रेस्ड डायरिया। अगर ये सिम्टम्स देखने को मिले तो उसके लिए एब्रोटेनम मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है एंटीम क्रूड। अगर ओल्ड एज पेशेंट में पूरी ठंडी की ऋतु के दरमियान throughout the whole winter, जब तक विंटर रहता है, ठंडी की मौसम रहती है, 3-4 महीने तक पेशेंट को लगातार खांसी आती रहती है। और पेशेंट को अगर बहुत ही ज़्यादा ओवर ईटिंग करने की हैबिट है और ओवर ईटिंग के कारण पेशेंट को गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम रहती है, इंडाइजेशन रहता है, कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, हेडेक, ये सब सिम्टम्स रहता है और साथ में पेशेंट को थ्रू आउट विंटर के दरमियान ओल्ड एज पेशेंट को खांसी रहती है, तो उसके लिए एंटीम क्रूड मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। नेक्स्ट मेडिसिन है coccus cacti. Coccus cacti patient जो होता है उसे भी बहुत ज़्यादा ठंड लगने से कारण या फिर ठंडी हवा में घूमने के कारण उसको खांसी शुरू हो जाती है। लेकिन एक बार उसे खांसी हो जाती है तो उसको गर्म चीज़ों से खांसी बढ़ती है। उसको अगर उनका टेम्परेचर ज़्यादा है तो खांसी बढ़ जाएगी, कुछ भी गर्म खाता है तो खांसी बढ़ जाएगी, गर्म पानी पीने से भी खांसी बढ़ती है। उसको ठंडा कुछ खाने पीने से खांसी में आराम मिलता है, एसी में बैठने से आराम मिलता है, ठंडी हवा में घूमने से आराम मिलता है। और पेशेंट को जब खांसी आती है तो इतनी स्पास्मोडिक वायलेंट खांसी आती है कि खांसते खांसते या तो उसको वॉमिट हो जाती है या फिर लंबा तार जैसा लंबा सा बलगम निकलता है, रोप जैसा बलगम निकलता है। अगर इस तरह का बलगम है और अगर पेशेंट को ठंडा पानी पीने से खांसी में आराम मिलता है तो उसके लिए कॉकस कैक्टाई मेडिसिन बहुत ही यूजफुल है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे मेडिसिन लेनी है। अगर छोटा बच्चा है तो उसको 30 पोटेंसी में आप मेडिसिन दीजिए शुरू शुरू में, और बड़े लोगों को 200 पोटेंसी में दीजिए। पहले 5 गोली एक बार दे दीजिए डायरेक्ट, और उसके बाद ज़रूरत पड़े तो 5 गोली 30 ml पानी में डाइल्यूट करके उसको एक एक घंटे पर या 2-2 घंटे पर आप एक एक चम्मच पानी दे सकते हैं। ज़रूरत पड़े तो बड़े लोगों को आप 1 ml potency में भी एक डोज दे सकते हैं। उम्मीद है मेरा ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगा। होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में नई नई जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। Thank you. Thanks for watching.